सीजन 10 के ऑक्शन से पहले कौन कौन से प्लेयर्स हो गए रिलीज, इस वीडियो में आपको Dabang Delhi, Gujarat Giants and U Mumba के रिलीज प्लेयर्स के बारे में बताने वाला हूं, तो वीडियो के एंड तक बने रहिए। बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। ओके, सो सबसे पहले शुरुआत करते हैं dabang delhi के साथ। dabang delhi की टीम से कौन कौन से बड़े प्लेयर्स रिलीज होने वाले हैं, तो सिर्फ एक ही प्लेयर है जो यहाँ पे कैटेगरी ए से रिलीज होता हुआ हमें दिख सकता है। उस प्लेयर का नाम है विजय मलिक। वैसे तो विजय मलिक एक बहुत ही अच्छा ऑलराउंडर है। सीजन 8 में कैसा इन्होंने परफॉर्मेंस दिखाया था वो तो आप सभी को पता ही होगा, लेकिन सीजन 9 में वैसा परफॉर्मेंस नहीं दिखा पाए। इनफैक्ट कि ज़्यादा मैचेस में खेलने का मौका ही नहीं मिला। सिर्फ 11 मैचेस खेले जिसमें 74 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया, 8 टैकल पॉइंट स्कोर किए, एवरेज 7 का था, तभी भी परफॉर्मेंस इनका काफ़ी बेहतर था। लेकिन जो मेन रीजन है रिलीज करने का वो यहाँ पे प्राइस निकल के आ रहा है। पिछले ऑक्शन में dabang delhi की टीम ने इनको 74.55 लाख रुपीस पे किया था एंड अगर रिटेन करती है तो इससे ज़्यादा पैसे देने होंगे, तो इससे बेहतर है कि ऑक्शन में भेजे एंड एफबीएम कार्ड का इस्तेमाल करके वापस टीम में dabang delhi की टीम ले सकती है, तो एक आइडियल ऑप्शन है। मुझे लगता है कि विजय मलिक ऑक्शन में जाने वाले एंड रिलीज होते हुए दिख जाएंगे। एंड बाकी जो छोटे छोटे प्लेयर्स है आप अपने स्क्रीन पे कैटेगरी सी के रिलीज प्लेयर्स प्रोबेबल लिस्ट देख सकते हो, जहां पे हमें रवि कुमार, मोनू, अमित हुड्डा, मोहम्मद लिटोन अली, अनिल कुमार, संदीप धुल, आकाश, दीपक, विनय कुमार, तेजस पाटिल एंड रेजा के देखने को मिल जाएंगे, जिसमें यंग प्लेयर में दीपक है एंड विनय कुमार है, वो आरवाईपी के अंडर स्टिल रिटेन हो सकते हैं। अगर ये रूल होगा कि आरवाईपी से आप ज़्यादा प्लेयर्स रिटेन कर सकते हो तो हमें रिटेन होते हुए दिख जाएंगे। तो dabang delhi का यही था। बढ़ते अगले टीम की तरफ जो यहाँ पे gujarat giants की टीम है। gujarat giants की टीम ने पिछले सीजन अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिखाया था, तो gujarat giants का जो रिलीज प्लेयर लिस्ट है वो हमें ज़्यादा लंबा देखने को मिल सकता है। इनफैक्ट ज़्यादा लंबा ही देखने को मिलेगा। इस बार gujarat giants की टीम कुछ नया एक्सपेरिमेंट करते हुए दिख सकती है। कैटेगरी बी प्लेयर से दो प्लेयर्स हमें रिलीज होते हुए दिख सकते हैं। सबसे पहला नाम हमें चंद्र रंजीत देखने को मिल रहा है। चंद्र रंजीत यहाँ पे 17 मैचेस में 99 पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया था, जिसमें दो सुपर टेन शामिल है एंड 5.5 का यहाँ पे इनका एवरेज था। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस जैसा दिखाना चाहिए वैसा नहीं दिखा पाए। gujarat giants की टीम के मेन रेडर थे लेकिन परफॉर्मेंस नहीं दिखा पाए। एंड 30 लाख में gujarat giants की टीम ने इनको ऑक्शन में खरीदा था एंड मुझे लगता है कि परफॉर्मेंस डाउन के कारण इनको रिलीज करने वाली है। दूसरे प्लेयर की बात की जाए तो दूसरे प्लेयर अरकम शेख है। अरकम शेख का भी परफॉर्मेंस देखा जाए तो थोड़ा डाउन था। 22 मैचेस में इन्होंने 3 raid points and 37 tackle point score किया, जिसमें एवरेज 2 के बराबर था। तो एवरेज यहाँ पे मैटर नहीं करता है because ज़्यादा इनका कंट्रीब्यूशन डिफेंस में देखने को मिला। तो ओवरऑल प्राइस इनका Thirty two point one zero lakh rupees था। तो मुझे लगता है कि लो परफॉर्मेंस एंड थोड़ा हाई प्राइस के कारण हमें रिलीज होते हुए दिख जाएंगे। एंड कैटेगरी सी प्लेयर्स का जो लिस्ट है वो ज़्यादा लंबा है, आप देख सकते हो। डोंग योनली, प्रदीप कुमार, पूर्ण सिंह, सवीन, सोनू, सोनू सिंह, सोहित, मोहम्मद गुरबानी, रोहित कुमार, गौरव चिकारा, कपिल, मनोज, बलदेव सिंह, उज्जवल सिंह, सौरभ गुलिया, रिंकू नरवाल, संदीप कंडोला एंड शंकर गदाए। ये कैटेगरी सी के 18 प्लेयर्स है जो मुझे लगता है कि रिलीज हो सकते हैं, जिसमें Sonu Singh, Sohit and Gaurav Chikara young player category के अंडर आते हैं, तो वो हमें रिटेन होते हुए दिख सकते हैं। सो ये था gujarat giants के रिलीज प्लेयर्स के बारे में। अब यहाँ पे बात करते हैं आखिरी टीम की, जो यहाँ पे u mumba की टीम है। U mumba की टीम कौन कौन से प्लेयर्स को रिलीज करेगी? U mumba का लिस्ट भी थोड़ा लंबा है। और कैटेगरी बी की बात की जाए तो हमें गुमान सिंह रिलीज होते हुए दिख जाएंगे। रीजन बताने की ज्यादा जरूरत नहीं है। 18 मैचेस में 137 टोटल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया था, जिसमें 7 सुपर 10 एंड एवरेज इनका 7.6 का निकल के आ रहा है। अ, यहाँ पे इनका प्राइस 1.21 करोड़ था एंड प्राइस काफ़ी ज़्यादा है, परफॉर्मेंस तो अच्छा है एंड कैटेगरी बी में चले गए तो शायद से रिटेन का जो, अ, प्राइस होगा वो थोड़ा कम हो सकता है, लेकिन स्टिल परफॉर्मेंस एंड प्राइस में डिफरेंस ज़्यादा है एंड u mumba की टीम इनको रिलीज करते हुए दिख सकती है। दूसरे प्लेयर की बात की जाए तो दूसरे प्लेयर आशीष नरवाल है। आशीष नरवाल एक अच्छे ऑलराउंडर है, 21 मैचेस में 97 रेड पॉइंट्स, 23 टैकल पॉइंट्स, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने दिखाया था। एवरेज 5 का था, लेकिन जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है। 45 लैक्स में u mumba की टीम ने इनको पे किया था, तो अगर इस सीजन रिटेन करती है तो ज़्यादा पैसे पे करने होंगे। तो मुझे लगता है कि हाई प्राइस के कारण आशीष नरवाल हमें रिलीज होते हुए दिख सकते हैं। एंड बाकी जो कैटेगरी सी के प्लेयर्स है आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो, हैदर अली इकरामी, अंकुश नरवाल, कमलेश, शिवम, राहुल, हरेंद्र कुमार, सत्यवान, प्रिंस, मोहित, किरण मगर एंड गोलमबास करौकी देखने को मिल जाएंगे, जिसमें कमलेश, शिवम, राहुल एंड प्रिंस जो है वो यहाँ पे यंग प्लेयर कैटेगरी के अंडर आते हैं, तो वो हमें रिटेन होते हुए दिख सकते हैं अगर वो रिटेंशन पॉलिसी का रूल अप्लाई होगा, अदरवाइज हमें रिलीज होते हुए दिखेंगे। सो, इसी के साथ रिलीज प्लेयर्स की सीरीज यहीं पे खत्म होता है। अब कल से आपको न्यू एंड यूनिक टॉपिक्स पे वीडियो देखने को मिल जाएगा। हमारा कबड्डी पे 2nd चैनल भी है, मेरी रिक्वेस्ट है आप सभी से कि आप उस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बिकॉज उसमें भी आपको एक्सक्लूसिव अपडेट्स देखने को मिल जाएगा। लेफ्ट साइड पे आपको रिलीज प्लेयर्स की प्लेलिस्ट शो हो रहा होगा, किसी टीम का मिस कर लिया तो क्लिक करके देखिए। एंड राइट साइड पे वो 4 प्लेयर्स के बारे में मैंने बताया है जिसे dabang delhi की टीम ने साइन किया है। तब तक मैं मिलता हूं एक न्यू एंड फ्रेश वीडियो के साथ। Thanks for watching.